बंगाल में जब चुनाव हुए थे तब हर PARTY ने बड़े बड़े वादे किए थे। किसी भी ELECTION में PARTIYO का सबसे ज़्यादा FOCUS होता है युवा पर। युवाओं को आकर्षित करने के लिए, उनका VOTE लेने के लिए उनको नौकरियां देने का वादा करती है, लेकिन वो वादे सिर्फ वादे ही रह जाते हैं। सरकार का तो काम ही है वादे करना और फिर उन्हें भूल जाना। बंगाल की जनता ने, खासकर YOUTH ने, बड़ी ही उम्मीदों के साथ mamta Banerjee को VOTE दिया था, लेकिन उनकी ये उम्मीदें और उनके सपने ये खबर तार तार करती है। kolkata में बेरोजगारी का ये आलम है कि कोलकाता के एक सरकारी अस्पताल में शवों को संभालने के लिए प्रयोगशाला सहायक के छह पदों पर निकली वैकेंसी के लिए आवेदन करने वाले 8000 आवेदकों में engineer, ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट शामिल हैं। एक अधिकारी ने ये जानकारी दी कि नील रत्न सरकारी चिकित्सा अस्पताल के फ़ॉरेंसिक मेडिसिन एंड टॉक्सिकोलॉजी विभाग में डोम के छह पदों पर भर्ती के लिए आवेदन देने वालों में करीब 100 engineer, 500 पोस्ट ग्रेजुएट और 2200 ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं। पिछले साल दिसंबर में निकली भर्ती की अधिसूचना के अनुसार इस पद की क्वालिफिकेशन कम से कम आठवीं पास है और एज लिमिट 18 से 40 साल है। वहीं मंथली सैलरी पंद्रह हजार रुपये है। अधिकारी ने बताया, कई आवेदक नौकरी की योग्यता के हिसाब से ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और ये अचंभित करने वाली बात है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। ज़्यादा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Outhum News। धन्यवाद।